हेलो, गुड मॉर्निंग, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं आज के मुख्य 25 बड़ी खबरों को। पहली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड बजट में शिक्षकों के लिए बड़ा ऐलान, 50% बढ़ेगा टेट शिक्षकों का मानदेय। झारखंड के वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने गुरुवार को झारखंड 2022-23 का बजट पेश कर दिया है। इस बार वित्त मंत्री ने एक लाख एक हजार एक सौ एक करोड़ का बजट पेश किया है। इस बार के बजट में शिक्षा, स्वास्थ्य और कृषि पर विशेष ध्यान दिया गया है। वहीं इस बार के बजट में हेमंत सोरेन की सरकार ने शिक्षकों को बड़ा तोहफा दिया है। सदन में बजट पेश करते हुए वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने कहा है कि झारखंड में शिक्षकों की परेशानी पर सरकार गंभीर है, इसलिए इस बार के बजट में शिक्षकों के मानदेय में बढ़ोतरी करने का निर्णय लिया गया है। राज्य सरकार टेट पास प्रशिक्षित शिक्षकों के मानदेय में 50% की वृद्धि करने जा रही है। वहीं प्रशिक्षित पारा शिक्षकों के मानदेय में 40% की वृद्धि की जाएगी। झारखंड में अब पारा शिक्षक सहायक प्राध्यापक के नाम से जाने जाएंगे। इस बार के बजट में शिक्षा, स्वास्थ्य और कृषि पर विशेष ध्यान दिया गया है। किसानों के लिए 25 करोड़ का कॉर्पस फंड बनाया गया है। कृषि उत्पादन क्षति से किसानों को बचाने के लिए योजना पर भी काम किया जाएगा। इस दौरान रामेश्वर उरांव ने कहा है कि कोरोना महामारी की त्रासदी और चुनौतियों का सामना करते हुए राज्य सरकार ने आगे बढ़ने का मार्ग चुना है। कोरोना के कारण झारखंड की विकास दर गिरी है, लेकिन राज्य सरकार स्थिति को बेहतर करने में लगा है। इस दौरान वित्त मंत्री ने यूनिवर्सल स्कीम और पेट्रोल सब्सिडी की चर्चा भी की है। साथ ही उन्होंने युवाओं को रोजगार के अवसर दिलाने को लेकर भी अपनी बात रखी है। इस दौरान रामेश्वर उरांव ने झारखंड की आर्थिक स्थिति से सदन को अवगत कराया। अगली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड बजट 2022-23 की बड़ी घोषणाएं, छात्रों के लिए खास योजना की तैयारी, उचित मूल्य पर गोबर की खरीदारी की जाएगी, भूमिगत पाइपलाइन के जरिए खेतों तक पानी पहुंचाया जाएगा। वहीं 2022-23 में एग्री स्मार्ट योजना की शुरुआत होगी। इसके अलावा विधायकों की अनुशंसा पर 100 गांवों का चयन किया जाएगा। वहीं स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड की सीमा 10 लाख तक होगी। वहीं जल संसाधन के लिए अठारह सौ चौरानवे करोड़, प्रतिदिन 85 लाख लीटर दूध का उत्पादन का लक्ष्य। वहीं दो दशमलव छप्पन पौधारोपण का प्रस्ताव, किसानों के लिए 25 करोड़ का corpus fund, universal pension scheme पर जोर। इसके अलावा बजट प्रस्ताव में बुजुर्गों को आसरा देने पर जोर, स्वास्थ्य के क्षेत्र में सबसे ज्यादा खर्च। इसके अलावा पेयजल में 20 और खाद्य में 21% की बढ़ोतरी, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस से बढ़ोतरी पर जोर। इसके अलावा मनरेगा में 12 करोड़ 50 लाख मानव दिवस सृजन का लक्ष्य। इसके अलावा कृषि ऋण माफी योजना में 2,11,530 किसानों के खाते में पैसे ट्रांसफर किए। वहीं राज्य के सभी आंगनबाड़ी केंद्रों में 15 लाख बच्चों को गर्म पोशाक दी जाएगी। वहीं 1000 पंचायतों को जीरो ड्रॉप आउट बनाया जाएगा। वहीं मासिक 100 यूनिट बिजली मुफ्त दी जाएगी। वहीं 1800 करोड़ की बिजली सब्सिडी दी जाएगी।
अगली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड बोर्ड दसवीं परीक्षा का प्रवेश पत्र जारी। झारखंड में होने वाली दसवीं की परीक्षा के लिए झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने दसवीं का एडमिट कार्ड जारी कर दिया है। बोर्ड ने इन एडमिट कार्ड को ऑनलाइन जारी किया है। अभ्यर्थी माध्यमिक परीक्षा के एडमिट कार्ड को बोर्ड की आधिकारिक website jac dot jharkhand dot G O V dot I N से डाउनलोड कर सकते हैं। गौरतलब है कि राज्य में चौबीस मार्च से बीस अप्रैल तक दसवीं की परीक्षा आयोजित होगी, जिसके लिए ऑनलाइन एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है, जिसका इंतजार अभ्यर्थी काफी वक्त से कर रहे थे। आपको बता दें कि इन प्रवेश पत्रों को वेबसाइट पर उपलब्ध स्कूल के लॉगिन आईडी से ही एक्सेस किया जा सकता है, इसलिए छात्र छात्राओं को इसे डाउनलोड करने के लिए अपने स्कूल से संपर्क करना होगा। अगली बड़ी खबर की बात करें तो चतरा में सत्रह पदों पर निकली भर्तियां, नोटिस हुआ जारी। झारखंड के चतरा में सत्रह पदों पर भर्तियां निकली है। यह भर्तियां चतरा जिला कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय रिक्वायरमेंट दो हज़ार बाईस के तहत निकाली गई है। इसके लिए आधिकारिक वेबसाइट पर नोटिस भी जारी किया गया है। इच्छुक उम्मीदवार नोटिस को पढ़े और आवेदन की प्रक्रिया को पूरा करे। चतरा जिला कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय रिक्वायरमेंट दो हज़ार बाईस के तहत टीचर और कंप्यूटर ऑपरेटर के पदों पर भर्ती की जाएगी। इन पदों पर आवेदन करने के लिए उम्मीदवारों की योग्यता पदों के अनुसार बारहवीं, स्नातक, बीएड, डिप्लोमा आदि निर्धारित किया गया है। पूरी जानकारी के लिए आप नोटिस देखें। इन पदों पर आवेदन करने की अंतिम तिथि पंद्रह मार्च दो हज़ार बाईस तक निर्धारित किया गया है। अधिक जानकारी के लिए आप नोटिस देखें। इसके लिए Chatra dot N I C dot I N slash notice underscore category slash requirement पर जा सकते हैं। खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। अगली बड़ी खबर की बात तो सरकारी स्कूल के बच्चे भी जल्द जाएंगे बसों से स्कूल। जगरनाथ महतो। झारखंड में सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले विद्यार्थी अब बसों से स्कूल जाएंगे। इस दिशा में शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने हरी झंडी दिखा दी है। विधानसभा में महागठबंधन की सरकार द्वारा बजट पेश करने के बाद शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि एक वर्ष बाद शिक्षा के क्षेत्र में सभी शिकायतें दूर कर दी जाएगी। नेतरहाट आवासीय विद्यालय की तर्ज पर चाईबासा, दुमका और बोकारो में भी आवासीय विद्यालय खोले जाएंगे। मंत्री ने कहा है कि यह बजट झारखंड की जनता के लिए है। शिक्षा मंत्री ने कहा है कि इस बजट के इम्प्लीमेंट के बाद राज्य की आधी से अधिक समस्याएं दूर हो जाएगी। मंत्री ने कहा है कि शिक्षा के क्षेत्र में राज्य सरकार द्वारा पेश किया गया बजट ऐतिहासिक है। इस बजट के इम्प्लीमेंट के बाद यह स्पष्ट हो जाएगा कि सरकार शिक्षा के क्षेत्र में सकारात्मक पहल चाहती है, साथ ही शिक्षा के क्षेत्र में नए कीर्तिमान स्थापित करना चाहती है। मंत्री ने कहा है कि एक साल बाद लोग यह कहेंगे कि हेमंत सरकार के कार्यकाल में शिक्षा के क्षेत्र में जो कार्य हुए हैं वह नया इतिहास है।
अगली बड़ी खबर की बात तो धनबाद में अवैध कोयला खनन के दौरान चाल धंसने से दो मजदूरों की मौत। झारखंड के धनबाद जिले में एक बार फिर चाल धंसने की वजह से दो मजदूरों की मौत हो गई है। जिले के निरसा थाना क्षेत्र के कापासारा आउटसोर्सिंग में गुरुवार की सुबह मजदूर जैसे ही कोयला खनन के लिए खदान के मुहाने में घुसे थे, इसी दौरान अचानक चाल धंस गई, जिसमें दो लोगों की मौत होने की बात कही जा रही है। बताया जाता है कि घटना के बाद मलबे से शव को निकालकर उनके साथी लेकर फरार हो गए हैं। हादसे में जिन दो लोगों की मौत हुई है, उसमें एक जो है कमारडी और दूसरा मुगमा क्षेत्र का रहने वाला बताया जाता है। वहीं इस हादसे में एक व्यक्ति गंभीर रूप से घायल हो गया है, जिसे इलाज के लिए निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। जख्मी व्यक्ति भी कमारडी का रहने वाला है। अगली बड़ी खबर की बात तो सीएम hemant soren बोले, सबके लिए है झारखंड का बजट, हर वर्ग का रखा गया ख्याल। झारखंड में झारखंड मुक्ति मोर्चा की अगुवाई वाली गठबंधन सरकार में वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने राज्य का बजट पेश किया। पूंजीगत खर्च में उनसठ प्रतिशत की वृद्धि के साथ पेश किए गए इस बजट में 100 यूनिट फ्री बिजली का वादा किया गया है। वहीं बजट पेश होने के बाद झारखंड के मुख्यमंत्री hemant soren ने कहा है कि यह समावेशी बजट है और इसमें समाज के हर वर्ग का ख्याल रखा गया है। सीएम ने कहा है कि आज का बजट झारखंड में किसानों, मजदूरों, छात्रों और व्यापारियों के विकास पर केंद्रित है। हम चाहते हैं कि सरकारी योजनाओं से राज्य के हर आदमी को लाभ मिले। अगली बड़ी खबर की बात तो 4 मार्च से नियमित चलेगी रांची दुमका इंटरसिटी। रांची दुमका इंटरसिटी का पुनः नियमित परिचालन 4 मार्च से शुरू हो रहा है। बोकारो में यह ट्रेन 10 मिनट तक रुकेगी। स्टेशन प्रबंधन ए के हलदर ने बताया है कि उक्त ट्रेन बोकारो पंद्रह बज के तीस मिनट पर पहुंचेगी तथा पंद्रह बज के चालीस मिनट पर रवाना होगी। ट्रेन गोमो होकर गंतव्य स्टेशन तक जाएगी। बता दें कि यह ट्रेन विगत साल 25 जून से एक सप्ताह तक चली थी, उसके बाद कोरोना की दूसरी लहर को देखते हुए बंद कर दी गई थी। उक्त समय से लगातार बंद थी। अब जाकर रेलवे ने फिर चलाने की घोषणा की है। इस ट्रेन के परिचालन बंद से यात्रियों को रांची और दुमका आने जाने में परेशानी हो रही थी। रांची से रवाना होकर यह गाड़ी देवघर के रास्ते दुमका तक जाती है। इस ट्रेन से हजारों यात्री विभिन्न स्टेशनों के लिए यात्रा करते थे। इसके पुनः परिचालन की घोषणा से यात्रियों ने चैन की सांस ली है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो बजट पर भाजपा का तंज, दीपक प्रकाश ने बताया दिशा और दृष्टिविहीन बजट। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने राज्य सरकार के बजट को सिरे से खारिज किया है। गुरुवार को भाजपा प्रदेश कार्यालय में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंसिंग में उन्होंने बजट को दिशा विहीन, दृष्टि विहीन और नियत विहीन बताया। उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार के बजट में कहीं से भी राज्य को विकसित करने, सजाने और संवारने की सोच नहीं दिखती। राज्य के वित्त मंत्री ने अपने तीसरे बजट में भी राज्य के युवाओं, किसानों, महिलाओं, अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़ों को छलने का काम किया है। प्रकाश ने कहा है कि 2021-22 की बजट राशि इक्यानवे हजार दो सौ सतहत्तर करोड़ में यह सरकार अब तक महज बयालीस प्रतिशत राशि ही खर्च कर पाई है। यह पूरी तरह राज्य के जो है वित्त कुप्रबंधन और जो है विफलता को दर्शाता है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो तेलंगाना सीएम के चंद्रशेखर राव का झारखंड दौरा, आज हेमंत सोरेन से करेंगे मुलाकात। तेलंगाना के मुख्यमंत्री चंद्रशेखर राव शुक्रवार को एक दिवसीय दौरे पर झारखंड आने वाले हैं। राव रांची में झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मुलाकात करेंगे। दोपहर एक बजे लंच पर दोनों मुख्यमंत्रियों की मुलाकात होगी। केसीआर सुबह विशेष विमान से दिल्ली से रांची के लिए रवाना होंगे। हेमंत सोरेन से मुलाकात के बाद केसीआर रांची से हैदराबाद के लिए रवाना हो जाएंगे। जानकारी के मुताबिक रांची में चंद्रशेखर राव चार शहीदों के परिजनों को 10-10 लाख रुपए का चेक भी देंगे। बता दें कि बीजेपी के खिलाफ विपक्षी दलों का मोर्चा खड़ा करने की कोशिश में जुटे जो तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव झारखंड के मुख्यमंत्री से इस मामले पर चर्चा करेंगे। अगली बड़ी खबर की बात तो लालू प्रसाद की जमानत पर आज होगी सुनवाई। चारा घोटाले मामले में सजा फतेह लालू प्रसाद की जमानत पर शुक्रवार को सुनवाई होगी। मामला जस्टिस अपरेश कुमार सिंह की अदालत में सुनवाई के लिए सूचीबद्ध है। लालू प्रसाद को सीबीआई की विशेष अदालत ने पाँच साल की सजा और साठ लाख रुपए जुर्माना लगाया है। सजा के खिलाफ लालू प्रसाद ने हाईकोर्ट में अपील दाखिल की है। अधिवक्ता देवर्षि मंडल ने बताया कि लालू प्रसाद ने सजा की आधी अवधि जेल में बिता दी है। बढ़ती उम्र और सत्रह प्रकार की बीमारियों की वजह से उन्हें जमानत की सुविधा मिलनी चाहिए। बता दें कि डोरंडा कोषागार से अवैध निकासी मामले में लालू को सजा मिली है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड में गरीबों और किसानों को 100 यूनिट बिजली फ्री देगी हेमंत सरकार। 1000 मेगावाट सौर ऊर्जा का भी लक्ष्य। आधारभूत संरचना को विकसित करने के लिए राज्य सरकार ने बिजली क्षेत्र पर खासा फोकस किया है। इसके तहत राज्य सरकार केंद्र सरकार की रिवेंपर डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर स्कीम में शामिल होगी। योजना में 9,800 करोड़ का निवेश होगा। राज्य सरकार ने गरीबों और किसानों को राहत देने के लिए 100 यूनिट बिजली मुफ्त देने की घोषणा की है। इससे इन पर बिजली बिल का बोझ कम होगा। इसके अलावा प्रीपेड मीटर से बिजली चोरी रोकने, राजस्व की सुरक्षा और राजस्व वसूली में सुधार के उपाय कारगर होंगे। इससे उपभोक्ता सरलता से बिजली का उपयोग और जो है उपयोग की गई बिजली का भुगतान कर सकेंगे। सौर ऊर्जा को बढ़ावा देने के लिए सोलर पॉलिसी लागू किया गया है, जिसके तहत सोलर पावर प्लांट स्थापित उद्योग लगाने पर अनुदान उपलब्ध कराया जाएगा। आगामी वर्षों में इससे एक हजार मेगावाट बिजली उत्पादन का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड पंचायत चुनाव को लेकर तैयारियां तेज, अधिकारियों ने शुरू की कवायद, घोषणा शीघ्र। राज्य में जल्द ही पंचायत चुनाव होने वाले हैं, लिहाजा चुनाव से पहले सूबे के तमाम जिलों में तैयारियां भी तेज कर दी गई है। प्रखंड स्तर पर अधिकारी अभी से तैयारी में जुट गए हैं और चुनाव से पहले तमाम तैयारियां पूरी कर लेना चाहते हैं ताकि चुनाव में किसी भी तरह की परेशानी न आए। चुनाव की घोषणा से पहले तमाम अधिकारी अपने अपने जिलों में बैठक कर तैयारियों को अंतिम रूप देने की कोशिश में जुट गए हैं। इसी कड़ी में लोहरदगा के भंडरा प्रखंड कार्यालय में बीडीओ रंजीत कुमार सिन्हा ने बैठक की, जिसमें बीएलओ, पर्यवेक्षक, पंचायत सचिव शामिल हुए। वहीं दूसरी ओर कोडरमा में भी पंचायत चुनाव की हरी झंडी मिलने के बाद प्रशासन एक्टिव हो गए हैं और अभी से चुनावी तैयारियों में जुट गए हैं। आपको बता दें कि वहां ग्यारह बूथ बनाए गए हैं। वही नए वोटर लिस्ट को बूथ वाइज अलग किया जा रहा है। इसके लिए सभी बीडीओ को दिशा निर्देश दिए गए हैं। अगली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड में नक्सलियों के खात्मे में जुटे सुरक्षा बल, गुमला में छापा मारकर पकड़ा विस्फोटक, चतरा में समर्पण करने वालों को दिए 20 लाख। झारखंड में नक्सलियों के खात्मे के लिए सुरक्षा बल दो मोर्चों पर काम कर रहे हैं। एक तरफ जहां नक्सलियों के खिलाफ अधिकांश जिलों में अलग अलग टीमें सर्च अभियान चला रही है, वहीं दूसरी तरफ कुख्यात नक्सलियों के आत्मसमर्पण पर पूरा जोर दिया जा रहा है। समर्पण करने वालों को भारी भरकम राशि मिल रही है। यही कारण है कि पुलिस और सीआरपीएफ की संयुक्त टीमों को लगातार दोहरी सफलता मिल रही है। सुरक्षा बलों की टीम ने एक तरफ जहां गुमला में छापा मारकर विस्फोटक बरामद किया है, वहीं चतरा में समर्पण करने वालों नक्सलियों के परिजनों को इनाम की राशि दी गई है। गुमला जिले में सीआरपीएफ और जिला पुलिस के छापेमारी अभियान में भारी भरकम विस्फोटक बरामद किया गया है। छापेमारी टीम ने 24 पीस जो है जिलेटिन कोटेड सेफ्टी फ्यूज 10 केजी अमोनियम नाइट्रेट जब्त किया है। प्रतिबंधित संगठन भाकपा माओवादी की ओर से अलग अलग जो है घटनाओं को अंजाम देने के लिए यह विस्फोटक छिपा कर रखे गए थे। अगली बड़ी खबर की बात करें तो धनबाद में भाजपा विधायक के खिलाफ अर्धनग्न प्रदर्शन, महिला ने लगाया जमीन कब्जे का आरोप, समर्थक में उतरे लोग, सवालों के घेरे में प्रशासन। धनबाद के बाघमारा से भाजपा विधायक ढुल्लू महतो के खिलाफ गुरुवार को अर्धनग्न प्रदर्शन किया। विधायक पर एक महिला की जमीन को कब्जा करने का प्रयास करने का आरोप है। महिला का नाम कुंती देवी है। गांव चिटाही निवासी महिला अपने पति अशोक महतो के साथ एक छोटी सी दुकान चलाती है। आरोप है कि महिला की दुकान से सटाकर विधायक ढुल्लू महतो ने अपना टैंकर खड़ा कर दिया है। विधायक अब अपना वाहन नहीं हटा रहे हैं। महिला का दावा है कि उसकी दुकान अपनी जमीन पर है। वहां गत 11 फरवरी को विधायक ने अपना वाहन खड़ा कर दिया है। इसके बाद महिला ने कई बार विधायक से वाहन हटाने का अनुरोध किया, उन्होंने वाहन नहीं हटाया। आखिरकार महिला ने अपनी दुकान बंद कर दी। परिवार के सामने रोजी रोटी का संकट खड़ा हो गया है। महिला की परेशानी देखकर अब स्थानीय लोग समर्थन में उतर गए हैं। लोगों ने कपड़े निकालकर बैनर पोस्टर के साथ रणधीर वर्मा चौक पर प्रदर्शन किया। अगली बड़ी खबर की बात करें तो जेएसएससी ने सहायक प्रशाखा पदाधिकारी और प्लानिंग असिस्टेंट की आयु सीमा की अंतिम तिथि 17 मार्च तक बढ़ाई। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग जेएसएससी ने झारखंड सामान्य स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा 2021 के माध्यम से विभिन्न पदों पर भर्ती के लिए आमंत्रित आवेदनों की पंजीकरण की अंतिम तिथि एक बार फिर बढ़ा दी है। जेएसएससी ने सहायक प्रशाखा पदाधिकारी और प्लानिंग असिस्टेंट के पदों पर वैकेंसी की आयु सीमा भी बढ़ा दी है। पंजीकरण की नई अंतिम तिथि 17 मार्च है, जबकि पहले यह 4 मार्च थी। इससे पहले 17 फरवरी था और इससे पहले मूल अंतिम तिथि 14 फरवरी थी। इच्छुक उम्मीदवार जो इस भर्ती परीक्षा में शामिल होना चाहते हैं वे आधिकारिक वेबसाइट J S S C dot N I C dot I N पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। अगली बड़ी खबर की बात करें तो धनबाद में बड़ा सड़क हादसा, बस और कंटेनर के बीच सीधी टक्कर में दो दर्जन से ज्यादा लोग घायल। गुरुवार सुबह साढ़े आठ बजे के करीब राजगंज थाना क्षेत्र के डोमनपुर खरनी हाईवे पर उड़ीसा संबलपुर से मुर्शिदाबाद जा रही मिनी बस व कंटेनर में आमने सामने की टक्कर हो गई। इसमें दोनों वाहन पर सवार कर्मी समेत दो दर्जन मजदूर घायल हो गए। बताया जाता है कि दुर्घटना मिनी बस के हाईवे के गलत दिशा में चलने के कारण हुई है। बस में मुर्शिदाबाद व मालदा के करीब जो है साठ मजदूर सवार थे। सभी उड़ीसा में गृह निर्माण के लिए राजमिस्त्री व मजदूरी करने गए थे। तीन महीने बाद सभी उड़ीसा के संबलपुर से बस में सवार होकर मुर्शिदाबाद के जो है चंद्र मोड़ के लिए रवाना हुए थे। इस घटना में कंटेनर के चालक मो आयुब व सहचालक प्रीतम और बस के सहचालक देवगढ़ उड़ीसा निवासी अभय कुमार बुरी तरह से घायल हो गए हैं। इसके अलावा दो दर्जन मजदूर भी गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। अगली बड़ी खबर की बात तो वर्ल्ड क्लास सिटी बनेगा जमशेदपुर, टाटा सन्स ने की यह बात। टाटा समूह के संस्थापक जे एन टाटा की एक सौ तिरासीवीं जयंती समारोह पर टाटा सन्स के चेयरमैन एन चंद्रशेखरन ने जे एन टाटा की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। इस मौके पर उन्होंने कहा है कि जमशेदपुर को वर्ल्ड क्लास सिटी बनाया जाएगा। साथ ही कहा है कि वर्ष 2023 तक टाटा स्टील का उत्पादन दोगुना हो जाएगा। इससे पूर्व बुधवार की शाम को चेयरमैन ने जुबली पार्क में लाइटिंग का उद्घाटन किया। इसके साथ ही जो है पूरा जुबली पार्क और उसके आसपास का क्षेत्र आकर्षक जो है लाइटिंग से जगमगा उठा। यह लाइटिंग आगामी पाँच मार्च तक रहेगा। इस मौके पर चेयरमैन के साथ टाटा स्टील के सीईओ सह प्रबंधक निदेशक टीवी नरेंद्रन सहित कंपनी के सीनियर अधिकारी मौजूद रहे। अगली बड़ी खबर की बात करें तो हेरहंज में पुलिस ने अफीम की फसल को किया नष्ट। लातेहार के हेरहंज थाना क्षेत्र में पुलिस ने अफीम की खेती को नष्ट किया है। पुलिस ने हेरहंज के सलिया पंचायत के मारी पाड्रम, रिचुखड़ा और बवरबंदा में अभियान चलाकर अफीम की खेती को नष्ट किया है। इस अभियान का नेतृत्व एसआई अभिषेक ने किया है। पुलिस ने लगभग पाँच एकड़ में लगे अफीम की खेती को नष्ट किया है। बता दें कि बालूमाथ इंस्पेक्टर सह हेरहंज थाना प्रभारी शशिरंजन कुमार को गुप्त सूचना मिली थी कि हेरहंज थाना के मारी इलाके में बड़े पैमाने पर अवैध अफीम की खेती की गई है। इसके बाद अभियान चलाकर करीब पाँच एकड़ में लगे अफीम की खेती को नष्ट कर दिया गया है।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल न्यूज झारखंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।